किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का हमारे चैनल एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप मटर की अधिक पैदावार लेना चाहते हो तो आपका मटर का पौधा स्वस्थ होना चाहिए, जड़ में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, किसी भी प्रकार की फफूंद नहीं आनी चाहिए, किसी भी प्रकार का थ्रिप्स का अटैक आपकी फसल में नहीं होना चाहिए, तभी आप अपने मटर की फसल में आप दो गुनी पैदावार ले सकते हो। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में ऐसी तीन दवाइयों के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल अगर आप अपने मटर की फसल में करते हो तो आपकी लहसुन से फफूंद, जड़ में लग रहा कीड़ा, थ्रिप्स, अनेक प्रकार के जो भी बीमारियां हैं वो सभी प्रकार से दूर हो जाएगी अगर आप अपने मटर की फसल में इन तीनों दवाइयों का इस्तेमाल करते हो तो। दोस्तों, मटर में अनेक प्रकार के रोग भी लगते हैं, जड़ गलन की समस्या भी आती है और पौधे में हरापन नहीं आने के कारण उसमें फलियों और दानों की संख्या भी सही ढंग से नहीं बन पाती है। तो दोस्तों, इस समय पर आपको अपने मटर की फसल में अगर आप यह तीन खाद और कुछ दवाइयाँ डाल देते हो तो आपके मटर की फसल अच्छी ग्रोथ करेगी, पौधे में अच्छा हरापन आएगा, पौधे में अच्छा फुटाव आएगा, पौधे में फल ज़्यादा आएंगे, फूल ज़्यादा आएंगे, तो उसमें उत्पादन भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको सभी जानकारी अच्छे से समझ में आए। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, पास वाले घंटी के निशान पर भी अवश्य बटन दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिले। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं मटर की फसल में जड़ में कीड़े के लिए। दोस्तों, अगर आपके मटर की फसल में जड़ में छोटे-छोटे सफ़ेद कीड़े लग रहे हैं तो उसके लिए आपको अपने मटर की फसल में एक कीटनाशक डालना पड़ेगा। दोस्तों, जड़ में कीड़ा लग रहा है तो आपको उसको जड़ में ही देना होगा। दोस्तों, जड़ में आप इसको दो दो प्रकार से दे सकते हो, या तो आप पानी के साथ में दे सकते हो या आप बालू रेत में उसको मिलाकर छिड़क सकते हो। दोस्तों, दोनों प्रकार से आप अगर अपन मटर की फसल में डालते हो तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अगर कीटनाशक के रूप में बात करते हैं तो आप क्लोरोपाइरीफॉस पचास परसेंट इसी वाले का प्रयोग कर सकते हो। दोस्तों, इसको आपको पानी में चलाना होता है और अगर इसके डोज की बात करें तो एक एकड़ एक लीटर के लिए पर्याप्त होता है। दोस्तों, दूसरा रिजेंट आता है, बायर कंपनी का रिजेंट होता है जो दानेदार फॉर्म में होता है, तो इसका एक के जी प्रति एकड़ आप उपयोग करें। इसको आप यूरिया के साथ में मिक्स करके छिड़काव कर सकते हो। दोस्तों, दूसरी बात करते हैं फफूंद। फफूंद नाशक का प्रयोग भी आपको अपनी फसल में करना चाहिए। मटर में फफूंद पौधे के ऊपर भी लगते हैं और जड़ में भी लगते हैं। दोस्तों, अगर जड़ में फफूंद लग रही है तो जड़ की ग्रोथ नहीं हो हो पाएगी और पौधा ऊपर से अगर फफूंद लग रही है तो पीलापन आ जाएगा और पौधे की ग्रोथ बिल्कुल ही रुक जाएगी। तो दोस्तों, इसमें भी आपको एक फफूंदी नाशक डालना बहुत ही आवश्यक होता है। दोस्तों, अगर आपको अपनी मटर की फसल में जड़ में अगर जड़ काली हो गई है या जड़ में फफूंद लग रही है, उसके लिए आपको पीआई की कीटाजिन का प्रयोग करना चाहिए। कीटाजिन को भी आपको पानी के साथ चलाना चाहिए जिससे कि जड़ में सभी प्रकार की फफूंद खत्म हो जाए। 500 सौ को आपको एक, एक एकड़ के लिए पर्याप्त है। दोस्तों, दूसरा आता है सांप। दोस्तों, यूपीएल कंपनी की सांप होती है जो बहुत ही अच्छा काम पौधे के ऊपर करती है। दोस्तों, आप इसको पानी के साथ ऊपर भी दे सकते हो, ज़मीन में पानी के साथ भी चला सकते हो। दोस्तों, अगर आप स्प्रे करो या पानी के साथ चलाओ तो इसकी मात्रा आपको 250 ml प्रति एकड़ रखनी होती है। दोस्तों, इस प्रकार आप मटर में फफूंद को गायब कर सकते हो। दोस्तों, तीसरी बात है थ्रिप्स के लिए कीटनाशक। जैसा कि दोस्तों, मटर में अनेक प्रकार के थ्रिप्स लगते हैं। अगर आपके मटर में थ्रिप्स लग रहे हैं तो आपके पौधे की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। दोस्तों, मटर में थ्रिप्स अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे कि सफ़ेद, पीले, नीले, सिल्वर कलर। अनेक प्रकार के मटर मटर की फसल में थ्रिप्स लगते हैं। अगर यह थ्रिप्स आपके मटर की फसल में लग रहे हैं तो आपके मटर की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। दोस्तों, आप पौधे की पत्तियों के बीच में ढंग से देखना, उसमें छोटे छोटे बारीक बारीक कीड़े आपको नजर आएंगे, वहीं थ्रिप्स होते हैं। अगर आपने उन थ्रिप्स का नियंत्रण नहीं किया तो आपकी फसल में बहुत ही जोरदार पीलापन आ जाएगा। तो किसान भाइयों, थ्रिप्स को दूर करने के लिए आप लेमड़ा, एसिडामिप्रिड जैसी दवाइयों का प्रयोग कर सकते हो। दोस्तों, लेमड़ा के रूप में आप सिजेंटा की कराटे ले सकते हो या आप सिजेंटा कंपनी के अलिका का प्रयोग कर सकते हो। दो, दोनों जो दवाएं हैं ये थ्रिप्स के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, जो मैंने इन तीनों दवाइयों का प्रयोग बताया है, यह आपको मटर की फसल में तीस से पैंतीस दिनों के बाद करना है। दोस्तों, इनको आप एक बार अपने मटर की फसल में अवश्य के डालें, फिर देखें आप अपने मटर की पैदावार कितनी होती है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस जानकारी इतनी ही। जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान।